आज मैं आप लोग साथ में शेयर करने वाली हूं कुछ कूरती जो की एजियो से है एक दम अफोर्डेबल प्राइस में मैंने इसे पर्चेस किया है तो वहीं मैं आज आप लोग साथ में शेयर करूंगी यह जो कूरती है यह स्टार्टिंग है 200 रूपीज से 500 रूपीज तक के तो थ्री कूरती है जो मैंने यहाँ पर्चेस किये है तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो तीनों भी कूरती जो है बहुत ज्यादा अफोर्डेबल प्राइस में मुझे रिसीव हुई है और साथ ही इसकी कॉलिटी जो है बहुत बहुत अच्छी कॉलिटी है तीनों भी कूरती जो है आप पर्चेस कर सकते हो अगर आप चाहो तो अगर आपको पसंद आये तो तीनों भी कूरती में कोई भी कॉल्ट नहीं है इसके पहले मैंने एजियो से कुछ कपड़े मंगवाये थे बट मुझे उसकी ट्रस्ट नहीं हो रहा था उस पर तो अभी जाकर के मैंने यहां पर कुछ वहां से शॉपिंग की है तो मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतने अच्छे वहां के कपड़े रिसीव होंगे बट ऑफर में था इसलिए मैंने वहां से ओडर कर दिया था यकिन मानिये कि बहुत करते हैं एतना ओफ़रेबल प्राइज में वीडियो स्टार्ट करते हैं तो गाइस यह मेरा फॉस्ट कुरता जिसे कि मैंने 500, 510 यह ट्वेंटि रूपीज में मैंने इसे पर्चेस किया है मैं इस वकीर पर मेंसे मैं इसेकर किया है but as a price 500 मुझे यह कुल्टा जो है बहुत अच्छा रिसी हुआ है बहुत मिस बहुत इच्छा रिसी हुआ है क्योंकि कॉलिटी वाइस डिजाइन वाइस हर चीज में यह कुरता जो है एकनम पर्फेक्ट लगा मुझे तो लाइट पिंग कलर में है यहां कुरता आप देख सकते हो इस टाइप का कुरता है यहां एट इस पर पूरा फ्लोरल डिजाइन बना हुआ है सो इसपर फुरह टीजाईन बना हुआ है इसमें जो ने की दिजाईन दिया गया है इस तरह का ने की दिजाईन है एड यह जो वर्ग किया गया है यहां पूरा इंबरोऑडरी वर्ग है आप देख सकते हो पुरा embroidery work है जो कि मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया अप साइड से लेके बॉटम साइड तक के पूरे इसमें buttons detaching की गई है बट जो है only two buttons open होती है बाकी buttons open नहीं होती पूरी buttons detaching जरूर की गई है लेकि two ही button को open कर सकते है and sleeves इसमें three four sleeves दी गई है and sleeves में इस तरह का embroidery work किया गया है sleeves में भी पूरा embroidery work है and bottom side से ही है जो कुरता है flared कुरता है इस तरह से so जो flared कुरते है आजकल बहुत ज़्यादा चल रहे है and मेरे पास भी already flared कुरते बहुत सारे है and यह भी जो मैंने purchase किया है यह flared कुरता ही है तो यह कुरता finally मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है and इसका जो material है यह rayon material है लेकि rayon में भी जो चिपकने वाला material होता है वो वाला नहीं है थोड़ा I think इसमें थोड़ा cotton में mix है तो इसका जो कपड़ा है बहुत ही अच्छा लगा मुझे पूरे floral work किया गया है इस पे तो अच्छा है मुझे पसंद आया यह and चलिए अब मैं इसका closer दिखा देती हूँ मैं आपको इसे wear करके नहीं दिखाऊंगी क्योंकि जो है मुझे सारे कुरते ज़गे लूज आये है शायद मुझे यह जो brand है इसका क्या brand है यह जो अवाशा brand से है तो मैंने इसे M size में मंगवाया था M size पहले मुझे A size perfect आता था अब M size आता है बट फिर भी M size के हिसाब से मैंने थोड़ा बड़ा ही मंगाया था क्योंकि मुझे थोड़े loose वाले कुरते अच्छे लगते है बट यह मुझे बहुत ज़्यादा loose आया मतलब loose आ रहा है तीनों भी कुरते मुझे बहुत ज़्यादा loose आ रहा है तो इसलिए मैं wear करके नहीं दिखाऊंगी बड में इसको आपको close up से दिखा देती हूँ कि यह कैसा लगता है सो फ्रेंड आपको फर्स्ट कुरता कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएए और उसकी कॉलिटी जो है बहुत अच्छी है अगर आप पर्चिस करना चाहे तो मैं ज़रूर रिकमेंट करूँगी और मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्श बॉक्स में दे दूँगी आप से काउट कर सकते हो अब भी जो है जो है जो है बहुत अच्छी ओपर स्टार्ट है तो आप एक बाद ज़रूर विजिट कीजिए अब है यह मेरा सेकिंग कुलता जो कि मस्टड यलोक अलर में है अगर आप चाहे तो इसमें एड कर सकते है इसका भी ब्राड ग 요 soon ही है आप इसे मैंने M अब मनग वात ऊथ है यह थोड़ा जोड़ा मुझे लूज आ रहा है इसमें पूरा foil print किया गया है शायद के आमरे में आपको दिखे तो golden कला से पूरा foil print किया गया है इसमें इसमें जो है round neck हमें मिलता है और wear करने पर यह बहुत जादा beautiful लगता है मैंने इसे wear करके देखा है लेकिन यह बहुत loose है इसलिए मैं wear करके नहीं दिखा रही हूँ मुझे सच में बहुत पसंद आया है इसका भी तो material है rayon है यह मुझे 300 रूपीस में मैंने इसे purchase किया है लेकिन जितना अच्छा उसका material था उतना एकदम बहुत अच्छा नहीं है इस प्राइस बहुत अच्छा है 300 रूपीस में अगर हमें इतना अच्छा कुरता मिल रहा है तो बहुत अच्छा है मुझे अच्छा लगा पसंद आया मुझे इनर साइड में आप देख सकते हो इस तरह की slews में सॉरी ये तो है इसका packet में बता ना भूल गी इसमें हमें एक pocket भी मिलता है ये हमें इस तरह से एक pocket मिलता है इन इसमें slews भी गई है हाँ ये है हमें जो slews प्रोवाइट की गई है वो ये है तो ये जो कूरता है ये भी काफी पसंद आया मुझे मस्टर्ड कलर में ट्रांस्पेरेंट पिलकुल भी नहीं है ठीक material है रेयान material है बहुत अच्छा लगता है वियर करने पे अगर आप purchase करना चाहे तो इससे purchase कर सकते है मैं recommend जरूर करूंगी अगर product खराब रहे तो मैं कभी नहीं बोलती हूँ लेकर अगर मुझे product अच्छे रिस्यू होते है तो मैं उसे ज़रूर करती हूँ कि नहीं भी बहुत अच्छा है तो ये मेरा second product था चलिए अब मैं इससे भी आपको close up से दिखाती हूँ क्योंकि wear करके तो मैं इसे भी नहीं रिखा पाऊंगी क्योंकि बहुत loose है इसलिए तो चलिए देखते हैं इसे close up से प्रेंट आपको second product भी कैसा लगा आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए एंचल ये बढ़ते हैं थर्ड प्रोड की तरफ तो ये है मेरा only 200 रुपीज का I think 190 रुपीज में मुझे ये receive हुआ है यह कूरता and 190 रुपीज के साफ से है जो कूरते quality है बहुत बहुत अच्छी है 200 में भी कुछ नहीं मिलता लेकिन अगर 200 में आपको अगर कूरती मिल रहे है तो वह बहुत अच्छी बात है तो यहाँ भी एक फ्लोरल कुरता है और यह भी जो है अवासा ब्रांट से ही है तीनों भी कुरते अवासा ब्रांट से है क्यूंकि इस पर offer start था इसलिए मैंने इसी ब्रांट से कपड़े इसी ब्रांट से मंगवाई है तीनों भी कुरती तो यह भी एक फ्लोरल कुरता है and dark ब्लु कलर में यह कुर्टा है जो कि मुझे बहुत अच्छा पसंद आया इसका बीजा मैंटेरियल है राउन है इंट बहुत अच्छा मिटेरियल है कॉलिटी बहुत अच्छी क Years कि बिल्कुल भी खराब होने वाली है चुबने वाली नहीं है 3 नों दो पर फेल्ट है हैं इसम तो इसमें भी हमें बटन डिटेशिंग की ही मिलती है एंड पुरे फ्लोरल डिजाइन मिलती है आप देख सकते हो साइड में इस तरसी इसमें स्लीट दी गई है तो मुझे बहुत बहुत मतलब मुझे बहुत ज्यादा पसंद आए क्योंकि प्राइस वैस मुझे जो इसकी कॉलिटी रिस होई है बहुत अच्छे रिस होई है मुझे नहीं लग राता कि इतनी अच्छे रिस होई होंगी मतलब हो गई यहां पर जो है इसमें बटन स्टेशि की हुई है नीचे में हाँ पे टेजर लगा हुआ है तो यहाँ भी कुर्टा जो है बहुत अच्छा लगा रेयॉन मटेरियल है तो इसका भी लिंक मैं दे दूंगी डिस्क्रिप्टर बॉक्स में आप सेक आट कर लिजेंगा अगर आपको चाहिए तो चले इसे भी मैं आपको क्लोजप से दिखा देती हूँ पूर्ता है मुझे लूज्स नहीं आया ये कूर्ता मुझे थोड़ा टाइट आया है अगर आपको पार एस सैज मुझे अ concerned लगता है तो मुझे थोड़ा टाइट आया है तो आप एक सैज बढ़ा ले, या फिर हो सकता है आपको आभी जायद पर मुझे नहीं आया है, इसका साइस इसली में से वियर करके नहीं दिखाऊंगी, इसके हैंड में इस तरह से हमें हैंड जो फसाने वाला, इससे पता नहीं क्या बोते हैं, इस टैप कर डिजाइन हमें य कर सकते हैं तो यह जो कुरता है मुझे बहुत पसंद आया चलिए अब मैं इसे आपको क्लोजब से दिखा देते हूं कि कैसा लगता है तो जिससे के आपको आइडिया भी लग जाएंगा कि पूरा फूल कुरता कैसा दिखता है अच्छे लगे आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए और आपको तीनो भी कुरते में से जो भी कुरता पसंद हो और आप उसे पुर्चस करना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्टर वाक्स में प्रोवाइड कर दूँगे आप चेक आउट कर लिजेंगा तक कि के हुआ आप झाल झाल